कोई लड़के ने अपने पिताजी को कोई दिन पूछा कि पिताजी मन में एक प्रश्न हो रहा है। पिताजी ने कहा बता। उसने कहा कि त्रेता युग में भगवान राम ने अपने पिताजी का वचन माना तो वे महान हो गए, लेकिन सतयुग में प्रहलाद ने अपने पिता का वचन नहीं माना, फिर भी वो महान हो गए। तो पिताजी आप मुझे बताएं, मुझे आपके वचन का पालन करना है कि नहीं? महान तो मुझे भी बनना है। भगवान राम ने अपने पिताजी का वचन माना था तो महान बन गए, पूजनीय बन गए। प्रहलाद ने नहीं माना तो भी बड़े बन गए, पूजनीय बन गए। तो मुझे क्या करना है वो दिक्कत है। किसी लड़के ने अपने बाप को पूछा, प्रश्न कैसा है, जोरदार है ना, तो मैं क्या करूं? लड़के ने पूछा पिताजी को, मुझे आपके वचन मानना है या नहीं मानना है? पिताजी ने बहुत अच्छा उत्तर दिया कि बेटे त्रेता युग की बात अलग है, सतयुग की बात अलग है, ये कलयुग चल रहा है। ये कलयुग में आपको या मुझे जिनको भी महान बनना है, हम दोनों को अपनी मम्मी की बात सुननी होगी, तेरी मम्मी की बात सुननी होगी, उनके वचन का पालन करना पड़ेगा। ये मैंने एक लाइटर मोमेंट में ये बात की, लेकिन इससे ये बात आपको ये पहुंचानी है, कॉम्प्रोमाइज, एडजस्टमेंट। और सबसे बड़ी बात है जबान पे लगाम। वहां से ही सब बात बिगड़ती है। जबान पे लगाम नहीं होती, वहां से सब बात बिगड़ती है, परिवार में और व्यवसाय में, दोनों जगह पे। को, कोई भाई साहब एक बार मतलब मॉर्निंग में मॉर्निंग वॉक के लिए पार्क में गए, उनके फैमिली डॉक्टर भी वहाँ मिल गए। फैमिली डॉक्टर एक हफ्ते से बाहर थे तो एक हफ्ते के बाद ही मिले, रोज तो मॉर्निंग वॉक में साथ में ही रहते थे। एक हफ्ते के बाद मिले तो सीधा ही प्रश्न पूछ लिया कि हाउ इज योर हेडेक, क्योंकि वो हेडेक मतलब कुछ होगा उसको प्रश्न और एक तकलीफ होगी और वही डॉक्टर ट्रीट करते होंगे। तो डॉक्टर ने पूछा कि हाउ इज योर हेडेक, तो ये भाई साहब ने उत्तर दिया कि she has gone to her parents. पूछा था क्या आपका सिर दर्द कैसा है, तो उत्तर क्या दिया, वो अपने मायके गई है। जबान पे लगाम नहीं रखोगे तो तकलीफ आएगी। आप ये नहीं समझ लेना मैं कुछ भी बोल सकता हूं, कोई भी शब्द प्रयोग कर सकता हूं। No, everybody has to be within the limits, limits of soberness, limits of etiquettes, limits of manners.
परिवार में सभी सदस्य एक हैं। प्रमुख स्वामी महाराज इसको वाणी विवेक बोलते थे। वो होना बहुत जरूरी है। हमने कई परिवार देखे हैं। सूरत में एक बहुत बड़ा परिवार है, एस आर के ग्रुप, श्री रामकृष्ण डायमंड्स। उनके मालिक हैं गोविंद भाई पटेल, मतलब गोविंद भाई धोलकिया। आठ से दस हजार करोड़ का टर्नओवर है उनका साल का। सौजी भाई उनके कजिन ब्रदर हैं, मतलब एक ही परिवार है। गोविंद भाई धोलकिया के परिवार में हम उनके पूरे परिवार के साथ कई बार बैठे हैं। उनके युवा या तरुण या छोटे बच्चों, इन सभी के जीवन में जो संस्कार है, गोविंद भाई धोलकिया अपने परिवार में छोटे से छोटे बच्चे को भी मान दे के बुलाते हैं। कभी तू नहीं किया, आप। छह महीने का लड़का हो उसको भी मानवाचक रूप में बुलाते हैं। क्या संस्कार है ये। तो मैंने आपको एक छोटी सी एक परिवार की एक छोटी सी बात की। तो ऐसे समृद्ध परिवार में, जैसे मैंने गोविंद भाई धोलकिया की बात की, ऐसे बड़े परिवारों में इस प्रकार के संस्कार और खानदानी है। You respect, तो आपको रिस्पेक्ट मिलेगा। मैं परिवार का सबसे बड़ा हूं, मुझे सबको मुझे सबको रिस्पेक्ट अगर मैं दूं ना दूं, लेकिन सबको मुझे तो रिस्पेक्ट देना ही है। ये एटीट्यूड के साथ मत जीना। जब आप हेड ऑफ द फैमिली बनते हो ना, तब आप परिवार के प्रथम सर्वेंट भी बनते हो। जैसे प्रेसिडेंट होते हैं देश के, देश के प्रथम नागरिक हैं, उसी तरह आप जब परिवार के मुखिया बनते हो तब आप परिवार के प्रथम सेवक भी बनते हो। सबकी जिम्मेदारी आपके सर पे आ गई है। तो सिर्फ चिल्लाने चिल्लाना नहीं, ये तू ये कर दे, तू वो कर दे, तू ये कर दे, नहीं, हम साथ में रह के ये करेंगे। पारिवारिक भाव, ये भगवान पे श्रद्धा, सत्शास्त्रों में श्रद्धा, पवित्र जीवन जितना भी आपका ज्यादा रहेगा, ये सब विचार आपको दृढ़ होंगे। आखिरी दो मिनट में मैं अपनी बात पूरी करता हूं। प्रमुख स्वामी महाराज ने इसके बारे में ये बात बताई है, घर सभा हर हफ्ते दो दिन के लिए, रात को आधे घंटे के लिए आप सब परिवारजन साथ में बैठे, आध्यात्मिकता के लिए जो भी भगवान में आप मानते हो उनका कुछ नाम स्मरण करें। आपका तो नवकार मंत्र है, साथ में अपना स्मरण करें, उसका उच्चार करें। फिर आपका कोई धर्म ग्रंथ हो वो आप पढ़ें। फिर आप एक दूसरे के साथ शेयर करें कि आप क्या समझे, आप क्या समझे। और हर रोज अलग अलग परिवारजन ये बात करते हैं, पढ़ते हैं, शेयर करते हैं। तो घर में कुछ स्पिरिचुअल वाइब्रेशंस भी बढ़ेंगे, वरना तो अभी तो सिर्फ नेटफ्लिक्स के वाइब्रेशंस हैं।
घर में चार दीवारों के बीच कुछ आध्यात्मिक वाइब्रेशंस तो आने चाहिए कि नहीं? वो जब आप धर्मशास्त्र खोलेंगे, साथ में बैठे कुछ पाठ पूजा करेंगे तभी आएगा। और यूनिवर्सिटी ऑफ कोलंबिया ने यह रिसर्च करके बात बताई कि जो परिवार में सब परिवारजन साथ में बैठे कुछ धार्मिक विधि विधान करते हैं, उस परिवार में एक दूसरे के प्रति सहिष्णुता भाव बढ़ता है, एक दूसरे के प्रति प्रेम भाव बढ़ता है, एक दूसरे को एक दूसरे के प्रति मेरी कोई क्रिया से उसको फिजिकल, मेंटल, इमोशनल हर्ट न हो जाए, उसकी तकेदारी बढ़ती है। ये सब बातें प्रूव्ड है। मैं सिर्फ आपको श्रद्धा की बात नहीं करूंगा, श्रद्धा के साथ लॉजिक और साइंस की भी बात करूंगा। तो घर में टीवी, एंटरटेनमेंट, नेटफ्लिक्स के वाइब्रेशंस चलते हो, फिर झगड़े ही होते हैं, और तो क्या होता है, चिल्लाते ही हो, एक दूसरे के प्रति टेंशन भी रहता है। थोड़े आध्यात्मिक वाइब्रेशंस भी चार दीवार के अंदर बढ़ने चाहिए कि नहीं? दायां बायां कौन सा? हाँ, वो बहुत जरूरी है। तो ये थोड़ी बातें मैंने आपको बताई। प्रथम बातें बताई थी time, care and responsibility. Second बातें ये बताई थी कि हस्बैंड वाइफ और फैमिली मेंबर्स के बीच आपके संबंध। तीसरी बात आपको ये बताई कि आपके वृद्ध माता-पिता की सेवा। और चौथी बात ये बताई कि भगवान के प्रति श्रद्धा, अध्यात्म के प्रति कोई समय, व्यक्तिगत समय देना, इस प्रकार की भावना और प्रैक्टिकल्स। तो इससे पारिवारिक मूल्य हम अपने जीवन में, अपने परिवार के सभी सदस्यों के जीवन में दृढ़ करवा सकते हैं। आप सभी के लिए आज हम प्रार्थना करते हैं, आप सभी के अंतर में ये बात स्थिर हो, आप सभी के परिवार में ये बात ठीक तरह से उतरे, आप सभी परिवार बहुत सुखी हो, ऐसी हम भगवान स्वामीनारायण और महावीर स्वामी भगवान के चरणों में आप सभी के लिए प्रार्थना करते हैं। Thank you very much for patiently listening to me and all my prayers for you.